नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप चार्ट पर बहुत सारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना के रखते हो, ठीक है। ये आप एक रेजिस्टेंस बना के रखोगे और आप देखोगे कि ये रेजिस्टेंस ना यहाँ पर फेल हो चुका है, ठीक है। आप ये वाला भी रेजिस्टेंस बना के रखोगे, ये वाला, और आप ये भी देखोगे कि ये रेजिस्टेंस भी आपका फेल हो चुका है, ठीक है। तो आप चार्ट पर कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाओ कि वो काम भी करे, ठीक है। जैसे कि मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करता हूं, आप देखो आज की ये लाइव स्ट्रीम है, ठीक है, आप जाके देख लेना, ये बारह तारीख की लाइव स्ट्रीम है। मैंने यहाँ पर आपने कहा था कि हम यहाँ से डाउन साइड का प्लान करेंगे लाइव स्ट्रीम में, मैंने कहा था हम यहाँ पे डाउन साइड का प्लान नहीं करेंगे। मार्केट ओपन होने से पहले मैंने बोल दिया था कि यहाँ से हम अप साइड के लिए प्लान करेंगे, ये रेजिस्टेंस काम नहीं करेगा, आप अपने चार्ट के ऊपर से इस रेजिस्टेंस को हटा दो, ठीक है। यहाँ पर आप एक रेजिस्टेंस बना रखे थे, मैंने मना कर दिया कि ये रेजिस्टेंस भी काम नहीं करेगा, आप यहाँ से अप साइड के लिए प्लान करो, डाउन साइड का प्लान आप मत करना। तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैं कैसे बना पा रहा हूं ताकि वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखो काम भी कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करें ताकि वो काम भी करे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना, वीडियो बहुत ही लॉजिकल रहेगी और सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपके काम भी करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखो ये हमारा एक सपोर्ट लेवल है, ठीक है, मैं इसको सपोर्ट मान लेता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखना और नोट जरूर बना ले। तो ये हमारा एक सपोर्ट लेवल है। तो सपोर्ट से मार्केट क्या करता है, सपोर्ट से मार्केट ना ऊपर की तरफ रैली करता है इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है। तो सपोर्ट से पहले तो हमारे ये दिमाग क्लियर होना चाहिए कि सपोर्ट लेवल काम क्यों करता है, ठीक है। देखो जब भी मार्केट इस सपोर्ट लेवल पर आता है ना तो मार्केट यहां से ऊपर जाता है, क्यों? क्योंकि लोगों को ना जो ये प्राइजेस है तेईस हजार तीन सौ पैंतालीस, ये लोगों को बहुत ही पसंद है, उनको इन प्राइजेस के ऊपर लेना बहुत ही अच्छा लगता है। और जो बड़े प्लेयर होते हैं उनके ऑर्डर हमेशा से यहाँ पर पेंडिंग के पड़े रहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि मार्केट जब भी सपोर्ट लेवल पर आएगा ना तो जैसे ही मैं इस लो के नीचे निकालूंगा सपोर्ट पे, लोग यहाँ पर सेल करेंगे और मैं बाय करके मार्केट को सपोर्ट लेवल से ऊपर की तरफ लेके चला जाऊंगा, ठीक है। तो आप सपोर्ट लेवल मार्क करने में पता है सबसे बड़ी गलती क्या करते हो? आप सपोर्ट लेवल पता कौन से मार्क करते हो? आप सपोर्ट लेवल मार्क करते हो ये वाले, कि मार्केट देखो यहाँ से एग्जांपल है ना, यहाँ से ऊपर गया, यहाँ से ऊपर गया, यहाँ से ऊपर गया, और ये एक यहाँ से ऊपर गया, फिर यहाँ पे ऊपर गया, ठीक है, फिर यहाँ से ऊपर गया और यहाँ से ऊपर गया, ठीक है, इस तरीके से मार्केट चला। अब आपके सपोर्ट लेवल देखो कौन कौन से होंगे, आपका सपोर्ट लेवल होगा ये, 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 जो ये ऊपर का ये वाला लेवल है ये, ये आपके सपोर्ट और रेजिस्टेंस होंगे, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं आपको कि आपका ना ये सपोर्ट काम नहीं करेगा, ठीक है, आपका ये भी काम नहीं करेगा, आपका काम करेगा तो ये वाला काम करेगा और ये वाला काम करेगा। तो ये वाले काम क्यों नहीं करेंगे, ठीक है, ये वाला काम करेंगे क्यों नहीं करेगा, क्योंकि ये एक इनसाइड स्विंग है, ये हाई और लो के बीच का हाई लो है तो ये सपोर्ट कभी भी काम नहीं करेगा, ये आपको ट्रैप करके ही जाएगा। तो हमेशा से अगर स्विंग के अंदर का आपके जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है उनको कभी भी ट्रेड मत किया करो, ठीक है। अब दूसरे नंबर के जो सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो ये वाला काम, तो ये आपका काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ से मार्केट इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम है कि यहाँ से इसको रिटेस्ट करके मार्केट ऊपर जाए, क्योंकि जो भी सबसे ज़्यादा जो ऑर्डर लगे हुए होते हैं वो कहाँ पे लगे हुए होते हैं, सबसे ज़्यादा ऑर्डर तो यहाँ पर लगे हुए हैं इस जगह पे, क्योंकि यहाँ पर ही तो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी लगी थी, इस जगह पर ही तो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी लगी, इसी वजह से तो मार्केट यहाँ से इस तरीके से ऊपर चला गया। तो यहाँ पर कोई भी सपोर्ट लेवल आप मार्क करके मत करो, रिटेस्ट के सपोर्ट और लेवल बहुत ही कम काम करते हैं। आप अगर एक बिगिनर हो तो रिटेस्ट के सपोर्ट और रेजिस्टेंस को बहुत ही कम ट्रेड किया करो, क्योंकि ये काम बहुत ही कम करते हैं। तो जैसे मार्केट यहाँ पर इस तरीके से आएगा और ये काम बहुत ही कम करेगा, तो इसलिए आप इसको ट्रेड मत किया करो। तो आप जब भी कोई भी सपोर्ट लेवल ट्रेड करो तो उन्हीं सपोर्ट लेवल्स को आप ट्रेड करा करो जहां से बाइंग आई थी, क्योंकि यहाँ पे अगर मान लो कि बड़े प्लेयर ने 100 क्वांटिटी यहाँ पर बाई करी थी, तो हो सकता है कि उनको 100 क्वांटिटी कोई सेल करने वाला नहीं मिला होगा और उस वजह से 10 या 20 क्वांटिटी यहाँ पर पड़ी हुई होगी। तो जैसे ही मार्केट दोबारा इस लेवल पर आएगा यहाँ पर वो क्वांटिटी ट्रिगर होगी और मार्केट ऊपर की तरफ चला जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये ये दिन है, ये कल परसों के दिन है, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे सपोर्ट लेवल मार्क करूंगा, ठीक है। तो देखो मुझे केवल सपोर्ट मार्क करना है, मैं रेजिस्टेंस मार्क करना भी आपको सिखाऊंगा। तो देखो आपका सपोर्ट लेवल कौन सा होना चाहिए, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, आपका सपोर्ट लेवल ये होना चाहिए, ठीक है। इसने हाई भी तो आपका सपोर्ट लेवल ये होना चाहिए, ये वाला, ठीक है। और आपके सपोर्ट लेवल, अब देखो ये लाइव मार्केट चल रहा है, ठीक है, ये लाइव मार्केट चल रहा है। आपके सपोर्ट लेवल कौन कौन से होने चाहिए, आपके सपोर्ट लेवल होने चाहिए ये वाले, ये आपका सपोर्ट लेवल होना चाहिए, ठीक है। और ये आपका सपोर्ट लेवल होना चाहिए, ये आपका सपोर्ट लेवल नहीं होना चाहिए, ये काम नहीं करेगा क्योंकि मार्केट यहाँ से शूटअप हुआ, आपका ये वाला ही सपोर्ट लेवल होने। अभी देखो वीडियो को अंत तक देखना, मैं आपको एंट्री का तरीका भी सिखाऊंगा, ठीक है। अब अपन देखो यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पे मार्केट ऊपर गया था, तो यहाँ से अगर मार्केट ऊपर गया है इस तरीके से, तो हमें एक रेजिस्टेंस लेवल मार्क करना, ठीक है। मैं रेजिस्टेंस लेवल मार्क करना आपको सिखाऊंगा कि यहाँ से मार्केट अगर ऊपर गया ना तो कहाँ कहाँ से मार्केट गिरेगा। तो देखो रेजिस्टेंस लेवल मार्क करना हमें, तो कौन कौन से रेजिस्टेंस हमें मार्क करना, ये वाला हमारा एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये वाला हमारा एक रेजिस्टेंस है। आपको ये वाले रेजिस्टेंस मार्क नहीं करने, ये वाले मार्क नहीं करने, ठीक है। ट्रेड कम से कम ये वाला हमारा रेजिस्टेंस है, ये वाला हमारा रेजिस्टेंस है, और नीचे और कौन सा है, और कोई सा भी नहीं।
अब पीछे की तरफ से रेजिस्टेंस आपको नहीं उठाने हैं कि ये भी आपका एक रेजिस्टेंस है, ये वाले पीछे की तरफ से आपको रेजिस्टेंस नहीं उठाने, आपको जो भी पिछला दिन है ना वहीं से सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको उठाने हैं। तो देखो आप कहाँ कहाँ पर काम करा और कहाँ कहाँ पे आपको कैसे कैसे एंट्री लेनी है। देखो यहाँ पे तो जैसे ही मार्केट इसको टच करता है ना तो टच करने पर ही आपको एंट्री लेनी है, क्योंकि अगर आपने क्लोजिंग पर ट्रेड लिया ना कि यहाँ पे ये कैंडल क्लोज करी और यहाँ पर आपने अगर ट्रेड लिया ना इस जगह पे कैंडल क्लोजिंग के बाद में, तो एसएल बहुत बड़ा हो जाएगा। मैं क्लोजिंग के ऊपर ट्रेड नहीं करता हूँ, आपने बहुत बार लाइव स्ट्रीम में भी आपने देखा होगा। तो क्लोजिंग के ऊपर आपको ट्रेड नहीं करना, जैसे ही मार्केट टच करता है भाई टच करने पर ट्रेड ले लो, ठीक है। ऊपर ये रहा हमारा रजिस्टर, इसको टच करने पर ट्रेड ले लो। यहाँ पे जैसे ही मार्केट इसको टच करा, यहाँ पर इसको टच करने पर ट्रेड ले लो यहाँ पे, ठीक है। टच करने पर ट्रेड लिया, दस पॉइंट का एसएल हमारा हिट हो गया, चलो छोड़ो यहाँ पे इस तरीके से। लेकिन क्लोजिंग पे ट्रेड नहीं लेना, टच करने पर। यहाँ पे देखो, यहाँ पर हमें देखो टारगेट मिला इस जगह पे, टच करने पे यहाँ पे हमें टारगेट मिला, यहाँ पर भी हमें टारगेट मिला, दो जगह पे हमें टारगेट मिल चुका है, ठीक है। यहाँ पे अब और ऊपर कहाँ पे, यहाँ से मार्केट गिरा है, ठीक है, लेकिन स्विंग नहीं है, यहाँ पर कोई स्विंग नहीं है, तो आप इसको मार्क कर सकते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक स्विंग नहीं है, ये कोई स्विंग नहीं है, यहाँ पे स्विंग तो यहाँ पर है इस जगह पे, तो इसको मार्क कर लो। क्या ये काम करा है, देखते हैं चल गए अपन, ठीक है, ये भाई काम करा, ठीक है। इसको टच किया और टच करने पर ही हमने इसको ले लिया, टच करने पर ही हमने इसको ले लिया यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। अब अब यहाँ से देखो मार्केट ऊपर गया तो आपके सपोर्ट लेवल कौन कौन से होने चाहिए, ठीक है। यहाँ से मार्केट ऊपर गया ना तो सपोर्ट लेवल कौन कौन से होने चाहिए। यहाँ पे देखो इसने पिछला हाई तोड़ा है, ये वाला आपका सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे तोड़ा, अब यहाँ पे ये सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है, ये आपका सपोर्ट होना चाहिए, ये आपका सपोर्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि ये एक इनसाइड स्विंग है, ये स्विंग के अंदर ही स्विंग के अंदर ही लो है, तो ये आपका सपोर्ट लेवल नहीं होना चाहिए, इसको हटा दो, ये आपका सपोर्ट हो गया, ऊपर चल रहा है, ये आपका सपोर्ट होना चाहिए, ये वाला लेवल, ठीक है। और मार्केट ऊपर गया, यहाँ पे हाई तोड़ा, ये आपका सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने इस तरीके से लो बना के हाई तोड़ा है, ये आपका सपोर्ट नहीं होना चाहिए, ये वाला आपका सपोर्ट नहीं होना चाहिए, ये वाला आपका सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ पे मार्केट ऊपर गया, अरे जाने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ से मार्केट ऊपर गया ना, ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक ऊपर, इसको सपोर्ट मार्क नहीं करना क्योंकि ये एक इनसाइड स्विंग है, हमें इनसाइड स्विंग के सपोर्ट मार्क नहीं करने, हमें बाहर की स्विंग के सपोर्ट मार्क करने। इस तरीके से इसने हाई बनाए और ये तोड़ दिया, तो ये हमारा सपोर्ट है, यहाँ पर ये भी काम कर गया, ठीक है। अब और ऊपर अपन चलते हैं, तो यहाँ पे ये हमारा सपोर्ट है और ये भी हमारा सपोर्ट है, ठीक है, और ये भी हमारा सपोर्ट है, ये वाला, क्योंकि इसी ने आई तोड़े, ये वाला ही इसने ही आई तोड़ा, ये हमारा सपोर्ट नहीं है, ये हमारा सपोर्ट नहीं है, और ये वाला हमारा सपोर्ट है, ये वाला हमारा सपोर्ट है, ठीक है। अब देखो ये वाला हमारा सपोर्ट है क्योंकि इसने ये हाई तोड़ा है, ये वाला हमारा सपोर्ट है क्योंकि इसने ये हाई तोड़ा है, लेकिन ये हमारे कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है, इनको मार्क मत करना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सपोर्ट काम कर गया, सपोर्ट काम कर गया, ठीक है। अब ऊपर गया मार्केट, ठीक है, यहाँ से ये हमारे सपोर्ट नहीं है, इनको मार्क नहीं करना है, ये हमारे सपोर्ट नहीं है, ये एक इनसाइड स्विंग के सपोर्ट रेजिस्टेंस है, ये एक स्विंग के अंदर के सपोर्ट रेजिस्टेंस है, इनको हमें मार्क नहीं करना है। अगर मार्क करोगे ना तो ये आधे से टाइम फेल होंगे, तो कोई मतलब नहीं। बाहर वाले, ये हमारा सपोर्ट है भाई, ये वाला हमारा सपोर्ट, ये वाले हमारे सपोर्ट नहीं है ये वाले, क्योंकि ये स्विंग के अंदर के सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, ठीक है। जो ये वाला, ये वाला, ये वाले हमारे सपोर्ट, हमारा सपोर्ट लेवल तो ये है। क्यों? क्योंकि हाई तोड़ा, हाई तोड़ के वापस से इसने हाई तोड़ा है यहाँ पे, तो ये हमारा सपोर्ट है भाई, ये हमारी सपोर्ट नहीं है, ये हमारा सपोर्ट नहीं है, ये हमारा सपोर्ट नहीं है, ये भी हमारा सपोर्ट नहीं, हमारा सपोर्ट तो ये है भाई, ये काम करा छोड़ो, यहाँ पर काम करा चलो बढ़िया है, इसने पिछला हाई तोड़ा यहाँ पे और इसने भी पिछला हाई तोड़ा, ये हमारा सपोर्ट है, ये हमारा सपोर्ट है। यहाँ पे मार्केट आएगा तो हम ऐसे ट्रेड ले लेंगे, ठीक है। एसएल होगा, एसएल एक्सेप्ट कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, एसएल होता है तो एसएल एक्सेप्ट हमें करना ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन एंट्री इसी तरीके से होगी टच करने के बाद में ही, ठीक है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि आपके कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस काम करते हैं और आपको कौन कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क करने चाहिए, ठीक है दोस्तों। और कोई भी डाउट हो ना, आप व्हाट्सएप पे कर लेना, डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram का लिंक है, वहां से आप हमें पूछ सकते हो कोई भी अगर डाउट हो तो, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक कर देना और आपके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।